प्यारे सजनों, आज हम आपसे बात कर रहे हैं, हम डॉक्टर अर्वानी हैं और मॉंबे में सीनियर मेडिकल उंकॉलाजिस्ट हैं और जैसा आपने देखा होगा कि कोविट तो बहुत ज्यादा प्याला हुआ है पर इसका मतलब नहीं है कि दूसरी बीमारी नहीं है बहुत सारे बीमारी हैं और इसमें कैंसर भी एक बरी बीमारी है सारे वर्ल में इसका प्रवलेंट्स है और इंडिया में भी इसका बहुत मात्रा में कैंसर हो रहा है ऐसा माना जाता है कि इंडिया में 10 से 12 लाख new cancer patient every year हो रहा है इसका मतलब है कि यह बहुत ज्यादा मात्रा में हो रहा है और जो main cancers इंडिया में होते हैं वो ladies में breast cancer और uterine cancer हो रहा है और males में mouth cancer, daryngeal cancer, lung cancer और isophagal cancer हो रहा है और यह सब जो male में cancers हैं वो सब related हैं to tobacco और female में जो cancer होते हैं वो related है lifestyle पर तो आप देखेंगे कि majority of cancers are related to the lifestyle and habits इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग habits को change करके हम लोग अपने lifestyle को change करके cancer की मात्रा कम कर सकते हैं तो एक तो बात है कि हम cancer की मात्रा कम करें और दूसरी जो important चीज है कि हम लोग cancer से डरे नहीं और उसका early diagnosis करके यही इसका आजकल emphasis है all over the world की प्रवेन cancer को प्रवेन करो और दूसरा early diagnosis करके हम लोग cancer को पूरा निकाल भी सकते हैं कर दो एक जर रहीं कर आजकल से रहाँ कर दो एक कर फिर